हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है multiplexer. ठीक है, तो आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि multiplexer क्या होता है और इसका लॉजिक सर्किट कैसे बनता है, ठीक है, और ये वर्क कैसे करता है। लेकिन सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि multiplexer होता क्या है। A multiplexer is a combinational circuit that has 2 के power n input line and produce a single output line depending upon the selection line is called multiplexer. Friend, multiplexer जो होता है हमारा एक सर्किट होता है, ठीक है, और ये 2 के पावर एन इनपुट लाइन लेता है और प्रोड्यूस करता है एक सिंगल आउटपुट लाइन। ठीक है, 2 के पावर एन इनपुट लाइन का मतलब हुआ कि अगर हमारा 2 के पावर 1 हो तो यहाँ पे सिर्फ दो इनपुट लाइन जाएगा, अगर हमारा 2 के पावर यहाँ पे 2 होगा तो यहाँ पे 4 इनपुट लाइन जाएगा, अगर यहाँ पे 2 के पावर 3 होगा तो यहाँ पे हमारा पास 8 इनपुट लाइन जाएगा इस multiplexer के अंदर। ठीक है, तो यही होता है हमारा multiplexer और ये सिंगल आउटपुट लाइन प्रोड्यूस करता है। ठीक है, और ये जो depending upon the selection line, ये जो आउटपुट लाइन निकलता है ये डिपेंड करता है हमारा सिलेक्शन लाइन के ऊपर कि कौन सी इनपुट लाइन सबसे पहले आउटपुट लाइन में निकलेगी। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं multiplexer. Multiplexer को हम MUX भी बोलते हैं। ठीक है, तो अगर पेपर्स के अंदर आता है आपके एग्जाम्स के अंदर कि multiplexer क्या है तो ये डेफिनेशन आप लिख सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट देखो ब्लॉक डायग्राम, यहाँ पे हम इस टाइप से बनाते हैं। ठीक है, यहाँ से हमारा 2 के पावर एन इनपुट लाइन जाता है इस multiplexer के अंदर और यहाँ से हमारा एक सिंगल आउटपुट लाइन निकलता है। ठीक है, आउटपुट लाइन को हम एफ से डिनोट करते हैं। ठीक है, अब यहाँ से हमारा सिलेक्शन लाइन होता है। ठीक है, सिलेक्शन लाइन को हम एस से डिनोट करते हैं। ठीक है, S zero, S one, S two, S three, इस टाइप से हमारा एस एन तक सिलेक्शन लाइन जाता है। ठीक है, तो ये कुछ हमारा multiplexer का ब्लॉक डायग्राम है और ये है हमारा डेफिनेशन। ठीक है, चलो अब देखते हैं कि इसका टाइप क्या होता है। Type of multiplexer, there are many type of multiplexer. हमारे पास टू क्रॉस वन का multiplexer होता है, फोर क्रॉस वन का होता है, एट क्रॉस वन का और सिक्सटीन क्रॉस वन का multiplexer अवेलेबल होता है। ठीक है, यह है हमारा टाइप ऑफ multiplexer. अब चलो हम टू क्रॉस वन का multiplexer बनाते हैं। ठीक है, देखो हमारा क्वेश्चन है draw two cross one multiplexer. ठीक है, सबसे पहले हम सॉल्यूशन लिखेंगे। सॉल्यूशन में देखो फार्मूला अप्लाई करेंगे टू के पावर एन। ठीक है, अब देखो टू के पावर एन में टू क्रॉस वन को मैं लिख सकता हूँ टू के power one multiply one equal to two. ठीक है, तो देखो यहाँ पे टू जो है ये हमारा इनपुट लाइन बनेगा और ये जो वन है ये हमारा सिलेक्शन लाइन होगा। ठीक है, इसके लिए मैं ब्लॉक डायग्राम क्रिएट करूँगा। ठीक है, ये देखो हमारा टू क्रॉस वन multiplexer का ब्लॉक डायग्राम है। इसमें दो इनपुट चाहिए तो हम यहाँ से दो इनपुट देंगे, आई जीरो और आई वन। ठीक है, एक सिंगल आउटपुट निकलता है तो हम यहाँ से सिंगल आउटपुट निकालेंगे। ठीक है, सिलेक्शन लाइन हमारा वन होगा तो हम यहाँ से एक सिलेक्शन लाइन देंगे एस। ठीक है, तो ये हमारा कंप्लीट ब्लॉक डायग्राम बनता है टू क्रॉस वन multiplexer का। ठीक है, और नेक्स्ट हमारा इसके लिए हम ट्रूथ टेबल क्रिएट करेंगे। तो फर्स्ट स्टेप हम यूज करेंगे क्रिएट ट्रूथ टेबल। ठीक है, अब इसमें हम ट्रूथ टेबल क्रिएट करेंगे, ठीक है। देखो सिलेक्शन लाइन अगर हमारा जीरो जा रहेगा तो यहाँ से हमारा आई जीरो आउटपुट निकलेगा, अगर सिलेक्शन लाइन मेरा वन रहेगा तो यहाँ से आई वन आउटपुट निकलेगा, ठीक है। देखो सिलेक्शन लाइन हमारा ये एस है, ये आउटपुट हमारा एफ है, ठीक है। अगर सिलेक्शन लाइन में जीरो रहेगा तो हमारा आई जीरो आउटपुट निकलेगा, अगर सिलेक्शन लाइन में वन रहेगा तो हमारा आई वन आउटपुट निकलेगा, ठीक है। सेकेंड स्टेप में इसका हम सिंप्लीफाई द इक्वेशन, इसका हम इक्वेशन क्रिएट कर लेंगे एस ओ पी फॉर्म का, ठीक है। अब एक बार ध्यान दो, जीरो का मतलब होता है वेरिएबल्स का कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, और वन का मतलब होता है सिंपल वेरिएबल्स, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो देखो यहाँ से हमारा सिलेक्शन लाइन में जीरो है, ठीक है, मतलब कि एस का कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे एफ इजकल टू एस का कॉम्प्लीमेंट। अब देखो जीरो रहने पर हमारा आउटपुट क्या आ रहा है, हमारा आउटपुट आई जीरो आ रहा है, ठीक है। तो एस का कॉम्प्लीमेंट और आई जीरो लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट प्लस लगाएंगे। अब देखो एस में वन है, ठीक है, यहाँ पे वन है, मतलब कि एस है हमारा, तो यहाँ पे हम एस लिखेंगे। अब देखो एस सिलेक्शन लाइन में अगर वन है तो हमारा आउटपुट क्या आ रहा है, वन आई वन आ रहा है, ठीक है। तो एस के साथ हम आई वन लिखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा कंप्लीट इक्वेशन बनेगा एस ओ पी फॉर्म का, ठीक है। अब इसके लिए हम लॉजिक सर्किट क्रिएट कर लेंगे। स्टेप नंबर थ्री यूज करेंगे डिजाइन द लॉजिक सर्किट, ठीक है। इसके लिए हम लॉजिक सर्किट क्रिएट कर लेंगे। देखो ये हमारा इक्वेशन था, ठीक है। सबसे पहले हमें एस का कॉम्प्लीमेंट चाहिए, ठीक है, तो हम यहाँ से एस का कॉम्प्लीमेंट देंगे, ठीक है। उसके बाद हमें आई जीरो चाहिए, ठीक है, तो हम यहाँ से आई जीरो पास करेंगे एंड गेट के अंदर, ठीक है। इन दोनों में एंड गेट है तो हम यहाँ से एंड गेट लगाएंगे, तो यहाँ से मेरा आउटपुट आएगा एस डैश आई जीरो, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एस और आई वन, ठीक है। तो देखो हमारा एस का लाइन यहाँ से इनपुट जाएगा और, और है आई वन, ठीक है। तो आई वन हमारा यहाँ से जाएगा, ठीक है। इन दोनों में एंड गेट है तो हम यहाँ से एंड गेट से पास कर देंगे, तो, तो हमारा यहाँ पे आउटपुट मिलेगा एस आई वन, ठीक है। और इन दोनों में क्या है, फिर अगेन और गेट है, देखो यहाँ पे प्लस है और गेट है, तो हम इन दोनों को आउटपुट को और गेट से पास कर देंगे, तो ये हमारा इक्वे सर्किट बन जाएगा इस इक्वेशन के लिए। अब देखो जब हमारा सिलेक्शन लाइन की वैल्यू जीरो था तो हमारा आउटपुट क्या आ रहा था, जीरो आ रहा था, ठीक है, मतलब कि आई जीरो आ रहा था, ठीक है। अब यहाँ से पास करके देखो, मान लो यहाँ से हमने सिलेक्शन लाइन में जीरो भेजा, यहाँ से हमारा जीरो गया, यहाँ से आउटपुट में से क्या, इनपुट में से क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, तो zero into zero and gate में क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, तो जीरो मल्टीप्लाई जीरो कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे आई जीरो हमारा आउटपुट में निकलेगा, ठीक है। अगर मान लो सिलेक्शन लाइन में मेरा वन है, ठीक है, तो सिलेक्शन लाइन में वन होने पर मेरा आउटपुट क्या आ रहा था, आई वन आ रहा था, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमने सिलेक्शन लाइन में भेजा वन, यहाँ पे आया वन, और देखो यहाँ से वन जा रहा है, ठीक है।
तो एंड गेट में क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, तो वन इंटू वन कितना होगा, वन होगा, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे आई वन हमारा आउटपुट आएगा, ठीक है। इस सर्किट को आप इस टाइप से भी बना सकते हो। देखो यहाँ पे हमें सबसे पहले सिलेक्शन लाइन चाहिए, तो सिलेक्शन लाइन हम लिखेंगे, सिलेक्शन लाइन का इनपुट लेंगे, उसके बाद सिलेक्शन लाइन का डैश का हम इनपुट लेंगे, ये नॉट गेट है, ठीक है। अब देखो इसमें एस डैश चाहिए, ठीक है, एस का कॉम्प्लीमेंट चाहिए, तो हमारा यहाँ से एस का कॉम्प्लीमेंट चला जाएगा इनपुट में। उसके बाद आई जीरो चाहिए, आई जीरो हमारा यहाँ से चला जाएगा, इन दोनों में एंड गेट है, हम यहाँ से एंड गेट से पास कर देंगे, तो एस डैश आई जीरो हमारा यहाँ पे आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा एस और आई वन, ठीक है, एस हमारा ये है सिलेक्शन लाइन, यहाँ से हमारा एस का इनपुट चला जाएगा, उसके बाद आई वन, आई वन हमारा यहाँ से इनपुट चला जाएगा, इन दोनों में एंड गेट है, हम एंड गेट से पास कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से एस आई वन हमारा आउटपुट निकलेगा, ठीक है। फिर अगेन इन दोनों में क्या है, प्लस है, मतलब कि और गेट है, ठीक है, तो हम इन दोनों का आउटपुट और गेट से पास कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा F equal to S dash I zero plus S I one हमारा आउटपुट आ जाएगा, ठीक है। वीडियो पसंद आया हो वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.